न मेरा कोई व्यापार है, न मेरा कोई धंधा है, और न ही मैं आपको बता रहा हूँ पाँच रुपया का भी मेरा कोई कंपनी में इन्वेस्टमेंट है, न शेयर हमने आज तक खरीदा कभी, कभी नहीं, आज तक हम शेयर फेयर नहीं खरीदते हैं।
जी। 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 अच्छा, शेयर भी नहीं खरीदा आपने। जी। हम्म, हम्म। इस सवाल पर ललन सिंह जी, आपको डर नहीं लगता है क्या? पूरा देश डरता है, विपक्षी पार्टियों के नेता डरते हैं कि हमने कुछ कहा नहीं कि ईडी, सीबीआई और आईटी पहुंच गई।
देखिए, हमको काहे का डर लगेगा?
जी।
हम जिस दिन से राजनीति में प्रवेश किए हैं उस दिन से आज तक शुद्ध राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में रहे।
जी। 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 जी।
न मेरा कोई व्यापार है, न मेरा कोई धंधा है, और न ही मैं आपको बता रहा हूँ पाँच रुपया का भी मेरा कोई कंपनी में इन्वेस्टमेंट है, न शेयर हमने आज तक खरीदा कभी, कभी नहीं, आज तक हम शेयर फेयर नहीं खरीदते हैं, तो हम खरीदते ही नहीं हैं।
जी। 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 अच्छा, शेयर भी नहीं खरीदा आपने। जी। हम्म, हम्म। जी।
हमने पहला दिन कहा कि मेरे आमदनी का स्रोत तीन है, मेरे पैतृक संपत्ति से जो खेती बाड़ी से आमदनी है वो है, मेरा जो घर से किराया आता है वो है, और मेरा सांसद के रूप में जो सैलरी मिलता है वो है।
जी। कृषि आय, जी। जी।
इस तीन के अलावा कोई आय का स्रोत अगर आपको मिलता हो
जी। जी।
तो आप करिए, लेकिन है ही नहीं।
नहीं, बहुत जी, नहीं, बहुत सारे लोग हैं जिनके, जिनकी आय का तरीका ऐसा ही है, लेकिन राजकाज में जब वो विपक्षी पार्टियां, आप लोग आरोप भी करते हैं कि जो विपक्ष की राजनीति करता है अमित शाह चढ़ जाते हैं, तो आपको नहीं लगता है कि अमित शाह
तो चढ़ जाएं, चढ़ जाएंगे जिस पर या पालतू तोता लगाएंगे।
जी।
हालांकि जितने, जितने मामलों में वो चढ़ते हैं जबरदस्ती का चढ़ते हैं, ये भी जाने।
जी। जबरदस्ती का चढ़ते हैं।
हाँ, आपको हम एक बात बताते हैं, श्री लालू प्रसाद जी के यहाँ 2017 में उन्होंने छापा मारा
जी। जी। जी।
और सिर्फ इसलिए छापा मारा कि हम लोग महागठबंधन में जो थे वो अलग हो जाए।
जी। जी। जी।
2017 में हम लोग अलग हो गए, तो 2017 से 2022 तक कुछ नहीं हुआ।
जी। जी।
उनके सारे पालतू तोते, सीबीआई, ईडी सब घर में पिंजड़े में कैद हो गए।
जी।
और 2009 अगस्त 2022 को जैसे ही फिर महागठबंधन बना, सारे तोते जो है पिंजरा से निकल के भ्रमण करने लगे।
जी। जी।
क्या है ये? जबरदस्ती का है ना।
तो आप तो मानते हैं ना कि विपक्ष को टारगेट किया जाता है।
विपक्ष को तो स्वाभाविक बात है, विपक्ष को टारगेट किया जाता है।
जी।
आप प्रधानमंत्री का एक भाषण देखिए,
जी। हम्म।
वो अमेरिका से लौट के आए
जी।
और उन्होंने भाषण दिया और बड़े जोर जोर से उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में एनसीपी के नेताओं पर सत्तर हजार करोड़ रुपए का घोटाला है।
जी। करो। जी।
जमीन घोटाला तो खाद घोटाला तो क्या क्या घोटाला, कई घोटाले का नाम उन्होंने लिया, तो सिंचाई घोटाला, कई घोटालों का नाम उन्होंने लिया।
जी। सिंचाई घोटाला जी। जी। जी।
और 36 घंटा के अंदर सभी लोगों को भारतीय जनता पार्टी की जो वॉशिंग मशीन है उसमें डाल के उन्होंने निकाल दिया और सब मंत्री बन गए, सब घोटाला खत्म हो गया।
जी। जी। हम्म हम्म
तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये अपने विरोधियों को टारगेट करते हैं और टारगेट करके उनको डरा धमका के अपनी पार्टी के विस्तार में इसका उपयोग करते हैं।
हम्म। जी। जी।
ये तो साफ दिख रहा है।
करते हैं। तो ललन सिंह जी हमने जी जी।
लेकिन एक बात है जरूर, हम आदरणीय प्रधानमंत्री जी 2014 से हैं इस देश के प्रधानमंत्री,
जी।
और कुछ किया है या नहीं किया उन्होंने ये हम नहीं जानते, क्योंकि जो भी वादा उन्होंने 2014 से आज तक इस देश में किया, 2014 में उन्होंने कहा कि 2 करोड़ लोगों को रोजगार देंगे, सारे विदेश में जितना काला धन है उसको वापस लाएंगे, हर गरीब के खाते में 10 से 15 लाख भेजेंगे।
जी। जी।
चुनाव के बाद उनके गृह मंत्री जी ने कह दिया कि जुमला है, इस तरह का जुमला लोग चुनाव में बोलते हैं।
जी।